हलो दोस्तों नमस्कार आप लोग को स्वागत है हमारे चैनल सुरिया एजुके सेहल्डिस में तो आज किस वीडियो हम बात करने वाले हैं बिहार नुबेश्टी के बारे हम तो बिहार नुबेश्टी में PG की थड़ मेटलिस्ट के बारे हम बात करने वाले हैं को हुए अप लोग भriv लोग को बताने वाले हैं मुक्यूप से कि आप लोग का मेड़िस्ट को बाने वी वाला है साथ ही यह भी भी बताएंगे क्ょ तो आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आप लोगो समझ में आएगा और साथ यह चैनल पर पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देजिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेल गाम चैनल का लिंक होगा जाकर आप लोग जोईन कर से चलिए हम आग उसल कर दी गई तही लेकिन उसमें जाज की जानीति अब उसे जाज पूरि हो गई है और अर्लों के मेटलीष्ट अपलों को जोड़ाइखेंगे प्र्थमिकता अव सबसे पहले आप लोह को यहां पर समझ सकते हैं यहां पर आप लोग पूरा विडियो में आप लोगको समझने आएगा सबसे पहले यहां देख सकते हैं बिहार ज्याल में पीजी में दाखले के लिए जारी तिसरी में इटलिस्ट में गरबड़ी की जाच पूरी हो गई है यानि कि आप लोगों को जाच हो नीथी आप लोगों का मेटलिस्ट में वह जाच हो चुकि ही है दोसर तिन दिनों के अंदर आप लोग का यानि कि बुद्ध वयस्वत तक आप लोग का जो रिपोर्ट है वो सफ दी जाएगी तो अगले मंगलबार तक आप लोग अग्ले मंगल बार इस मंगल बार नहीं अगले मंगल बार तक आप लोग के मेटलिः जारी कर दी जाएगी उससे पहले भी जारी हो सकती है लेकिन अगकल सब्सक्राइब नाम नहीं लिखा पाए थे तो उनके लिए भी यहां पर दिया गया है कि आप लोग को उनको मौका दिया जाएगा सब्सक्राइब पाए आप लोग को पटादे किस तरह से मौका दिया जाएगा यहां पर दख सकते हैं इसमें दियागा इसमें तिसरी लिष्ट में यहां यहां रिपोर्ट कुल्पाति सव्पीग उसके बाद फिर से शुधार कर तिसियमें इस निकाल जाएगा आप लोग को जो पहले सिमें लिष्ट जारी कि गए थी उन्हाईगी तीश्री लिष्ट में जिनका दावा बनता है अधिले में उन्हें प्रत्थमिक्ता हुस्री लिष्ट में जो अब सुदार कर मुंदि जले कि जएगी उसमें जिनका नाम म फेस सा उंहिंप नहीं हा सकता नों इसमें जिनका नाम आएगा जो थर्ड मेटलिस्ट है जो अब मंगलवार के लगभग जारी करेगी तो उसमें जिनका भी नाम रहेगा उनको अडिविशन हो जाएगा उहीं बात करिए हां पर दियागा कि सीट खाली रहने पर पहली सुची कैधार पर चेनी सबेशे करोना या अनने किसी कारण से नमांकर नहीं ले सके थे दरसल तिस्री मेटलिष निकालने के बाद शिरकायत मिलने पर कुल पति डाक्टर हनुमान परसाध पांडे ने प्रति कुल कुलपति डाक्टर रिबींद कुमार के धहस्ता में 16-10 कमेटी के गठित की थी और उसके ब पिर यहां दिया पताया था कि में यह माइस के ओर्डिनेटर को बुलाकर कई बिंदों पर पूछता है कि तिस्री मेट लिष्ट में कई इसे नाम भी साइमिल किये गए जिनके नाम पहले में था सुची में भी थे लेकिन नमांकन नहीं लेने पर उने दवारत पीसे में सामिल किसी भी बेर से बाढ़ के कारण करोना के कारण या किसी और बेर से आप लोग नमांकर नहीं ले पाएं किसी ना किसी बेर साप लोग नमांकर नहीं आपका हो सका तो आप लोग को पता दे कि रूल है बिहान वेश्टी का कि आप लोग को आगे जो मेटलिस्ट है उसमें आप को मौका नहीं दीया जाएगा बल्कि आप लोह को जो मौका दिया जाएगा मोफ आट में नहीं का तरह में separation आंफ़ समय कर लिकाशन करना दोग सब्सकिमिद का लिए जिसके का लिए पर पीज़े erot को दोगतर को ससवे में अैंट Alut. करना पड़ा आप लोग उता देख जिनका नवांग करना ही हो सका किसी बज़से तो उनको मुझा दिया जाएगा वहीं पर दिया काटफ दूसरी में था सुची से अधिक हो गई थी जिसके वेसे आप लोग उता देख कि जो आप लोग का थर्ड मिट लिष्ट जारी की गई अब लोग प्रफश मेंट लिष्ट वाले कंडिरेट के उसमें नाम दिया गया थे जिसके वेसे काटफ फाय हो गया था और इसके वेसे इसे जाश्ट करने पर पता चला तो आप लोग का जो बता देखिए सबसे पहले क्या जारी हो जाएगी वहीं बात करें जो जो चूट गये हैं उनको मोका दिया जाएगा कि नहीं तो मोका दिया जाएगा लेकिन स्पोर्ट राउंड में आप लोग मोका दिया जाएगा और आप लोग का स्पोर्ट राउंड में मोका दिया सकता है उससे पहले आप लोग मोका नहीं दिया जाएगा क्योंकि आप जो सारे किसे कि हमक females करना चाहें आप लोग को स्प्पाट रावंड में आप को मोखा दिया जा सकता है चलिए मिल नेस्टूडियों में विडियो कैसा लगा में ड़े ऑप लो किमेंट्स बताइएगा तब तक क्लिए में जाए भारत